इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर ये है कि Lalan Singh इस्तीफा दे रहे हैं और खबर ये भी है कि Lalan Singh के इस्तीफे को स्वीकार भी किया जा रहा है। बात करेंगे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा से। सर, क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आ रही है?
देखिए, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक शुरू हो चुकी है और शाम को साढ़े तीन बजे के बाद राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक होने वाली है।
जी
उससे पहले जो जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष हैं दिल्ली के शैलेंद्र कुमार, उन्होंने एक <clears throat> ABP news से खास बातचीत के दौरान इस बात के संकेत दे दिए हैं कि जेडीयू की जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है, बैठक हो रही है और राष्ट्रीय परिषद की जो बैठक होने वाली है उसमें बहुत बड़े फैसले लिए जाने वाले हैं।
जी
उन्होंने साफ-साफ कहा है कि वो चाहते हैं और देश की जनता चाहती है और पार्टी चाहती है कि nitish kumar पार्टी के जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने। nitish kumar ने ही जेडीयू को खून पसीने से सींचा है, तो nitish kumar बनेंगे तो सबको खुशी होगी। तो इस संकेत को ये माना जा सकता है कि बिल्कुल nitish kumar ही राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने जा रहे हैं दूसरी बार जेडीयू के, और Lalan Singh इस्तीफा देने जा रहे हैं।
और बात नहीं, आगे आइए आप। आगे।
इस्तीफे का प्रस्ताव रखेंगे जिस पर फाइनली nitish kumar या सब लोग उस पर मुहर लगाएंगे और उसके बाद फिर ये भी तय हो जाएगा कि अगले अध्यक्ष nitish kumar होंगे। कहा यह जा रहा है कि इस फैस देखिए, काफी दिनों से इस बात की चर्चा चली रही है कि Lalan Singh इस्तीफा दे सकते हैं, इस्तीफा दे भी दिया उन्होंने, लेकिन nitish kumar ने स्वीकार नहीं किया है। लेकिन जब से ही ये खबर सब लीक हुई, चर्चा शुरू हुई, तब से इस पर दूसरा प्लान बी अपनाया गया। प्लान बी ये था कि <clears throat> सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे, यानी कि Lalan Singh अध्यक्ष बने भी रहे, लेकिन सारे फैसले जो भी पार्टी से रिलेटेड होते हैं सब कुछ nitish kumar खुद तय करे। और इसी बात पर सहमति बनी थी। Lalan Singh, आपको याद होगा कि Lalan Singh से कभी nitish kumar मिले, कभी nitish kumar से Lalan Singh मिले। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से पहले भी आज Lalan Singh nitish kumar से मिलने गए थे, उससे पहले भी साथ में कल जो बैठक हुई थी उसमें गए थे, उससे पहले भी मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात, इतनी जो मुलाकात हुई उसमें यही पर डैमेज कंट्रोल की कोशिश हुई, Lalan Singh को मनाने की कोशिश हुई कि आप राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर बने रहिए, लेकिन सारे फैसले मुझे लेना है, मैं लूंगा। लेकिन Lalan Singh करीब करीब कहा यह भी जा रहा है कि Lalan Singh इसके लिए तैयार हो भी गए थे, लेकिन बाद में यानी कल रात को, यानी कि गुरुवार और शुक्रवार की दरमियानी रात को पटना से कुछ न कुछ मैसेज गया है, फोन कॉल गया है, Lalan Singh से बातचीत हुई है और उसके बाद lalan singh फुल फॉर्म में आ गए हैं, ऐसा कहा जा रहा है। और उसके बाद lalan singh ने साफ साफ कह दिया है कि वैसे अध्यक्ष पद का क्या मतलब जब सारे फैसले आप खुद लेंगे या कोई दूसरा लेगा, तो मुझे ऐसा पद नहीं चाहिए, मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने जा रहा हूं। हालांकि फिर भी मनाने की कोशिश हुई, लेकिन कहा यह जा रहा है अब तक की जो इन्फॉर्मेशन है lalan singh नहीं माने हैं और वो इस्तीफा देने जा रहे हैं। हालांकि अब भी कोशिश हो रही है कि lalan singh इस बात के लिए तैयार हो जाएं कि सारे फैसले यानी टिकट बंटवारे से लेकर के गठबंधन किससे करना है, तोड़ना है या रखना है, जो भी डिसीजन होते हैं सब कुछ पर nitish kumar का नियंत्रण होगा। और पिछले दिनों यही नियंत्रण उन्होंने खो दिया था और lalan singh अध्यक्ष पद के नाते सब कुछ डिसीजन ले रहे थे, जिसमें कहीं ना कहीं nitish kumar को लगा कि जो वो चाहते हैं वैसा नहीं हो पा रहा है। इसी वजह से पहले राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई, इंडिया अलायंस की चौथी बैठक में नाराजगी की खबर सामने आने के बाद, और फिर राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक बुलाई गई। उसी समय से चर्चा शुरू हो गई थी कि lalan singh को हटाया जा सकता है। हालांकि lalan singh ने खुद पद छोड़ने की इच्छा जताई है, ऐसी भी खबरें सामने आ रही थी। तो कुल मिलाकर के अब लगभग लगभग सीन क्लियर होता जा रहा है राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बीच से और राष्ट्रीय परिषद की बैठक होने वाली से ठीक पहले कि lalan singh इस्तीफा देंगे, इस्तीफा स्वीकार भी होगा और nitish kumar जेडीयू के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे। लेकिन ये चैप्टर तो यहाँ पर इस सस्पेंस से तो पर्दा उठ जाएगा, आज खत्म हो जाएगा और ये चैप्टर क्लोज भी हो जाएगा, लेकिन उसके बाद एक नए अध्याय की शुरुआत होगी। चूंकि कहा जा रहा है कि lalan singh इस बात से खफा हो गए हैं, lalan singh अपना पावर सीज करने से खफा हो गए हैं और हो सकता है कि lalan singh कोई बड़ा डिसीजन लें, कुछ बड़ा फैसला लें और कुछ बड़ा करें, पार्टी में रहते हुए भी या पार्टी के बाहर जाने का भी कुछ भी कर सकते हैं। और lalan singh इससे पहले भी अलग हो चुके हैं, दो हज़ार नौ के आसपास में lalan singh nitish kumar से अलग भी हुए थे और तब काफी आक्रामक थे nitish kumar पर। तो कहीं वो फेज फिर से दोहराया ना जाए। और कहा भी ये जा रहा है, बीजेपी तो ये कहती है, सुशील मोदी तो ये तक कहते हैं कि lalan singh लालू यादव लालू फैमिली के करीब आ गए हैं, इस यही बातें nitish kumar को चुभ रही है। तो लालू परिवार के करीब आ गए हैं तो lalan singh को और ऐसा कुछ हो रहा है, ऐसी सच्चाई है, तो फिर इस बात का उनको फायदा भी मिल सकता है और इस बात का नुकसान भी nitish kumar को उठाना पड़ सकता है आने वाले दिनों में, अगर सब कुछ सहमति से नहीं होता है तो। तो मतलब एक खेल खत्म होने वाला है और कहा जाए तो दूसरा खेल शुरू भी होगा, जो बिहार के नजरिए, बिहार में तो होगा लेकिन उसका पूरे देश पर प्रभाव पड़ेगा, इंडिया अलायंस पर प्रभाव पड़ेगा, महागठबंधन की सरकार पर प्रभाव पड़ेगा, जेडीयू पर प्रभाव पड़ेगा, nitish kumar पर प्रभाव पड़ेगा। निशा।
बिल्कुल सर, तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया।